Hello everyone, welcome to mommy daughter cooking channel. Hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं गर्मा गर्म और Crispy Baby Potato Fry. तो चलिए देखते हैं इसे हमने कैसे बनाया है। रेसिपी को पूरा जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए और अपना रिव्यू शेयर करना हमारे साथ बिल्कुल मत भूलिएगा। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमने आलू को कितने छोटे छोटे पीसेस में काट लिए हैं और ये जो आलू है ये हमारे गार्डन के हैं, प्योर ऑर्गेनिक आलू है। आलू को हमें इसी तरीके से काट लेना है गाइस, तब इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए अब हम इसको अच्छे से धो लेते हैं। तो ये गाइस यहाँ पे हमने आलू को भी अच्छे से धो लिया है। अब हम इसका मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मसालों में ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। यहाँ पे हमने लिया है पाँच फोरन। तो यहाँ पाँच फोरन में है एक teaspoon Jeera, हाफ़ टी स्पून से भी कम kalonji, हाफ़ टी स्पून से भी कम Azwain और दो से तीन Methi के दाने। Methi के दाने हमने कम यूज़ किए हैं क्योंकि ये जब मुंह में जाता है तो ये कड़वा सा लगता है, तो इसलिए हम कम यूज़ कर रहे हैं। और थोड़े से यहाँ पे सूखे लाल मिर्च हम यूज़ करेंगे और यहाँ पे कोई भी प्याज, कोई भी लहसुन वगैरह हम यूज़ नहीं करेंगे गाइस। तो चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे कढ़ाई में ऑलरेडी तेल है और ये करीब 25 ग्राम सरसों का तेल हमने लिया है और ये हमने यूज़ किया हुआ तेल था, उसी में बनाएंगे। फ्लेम हमारा गैस का मीडियम रखा है हमने। तेल जैसे ही गर्म होता है यहाँ पे हम डाल देंगे पाँच फोरन। आप लोग फ्रेश, फ्रेश ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे पाँच फोरन के साथ ही हम डाल देंगे सूखे मिर्ची को और इनको हम थोड़ा अच्छे से तल लेंगे। गाइस तलना है, ध्यान रखिएगा, मसाले को जलाना नहीं है। तो यहाँ पे मसाले अच्छे से भुन गए। अब हम डाल देंगे यहाँ पे आलू और साथ में ही डाल देंगे यहाँ पे हाफ टी स्पून नमक। आप लोग अपने स्वाद अनुसार डालिएगा क्योंकि आलू जैसे ही कम हो जाता है ना तो नमक बढ़ने लगता है, इसलिए आप लोग ध्यान से अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। और यहाँ पे हमने डाला है हाफ टी स्पून हल्दी का पाउडर। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से आलू के साथ मिक्स कर देंगे। आलू के साथ मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम आलू को स्टीम में पकाएंगे। तो इस पूरे कुकिंग प्रोसेस में करीब पाँच से सात मिनट लग जाएंगे। तो यहाँ पे हमने फ्लेम एकदम लो कर दिया है और इसको स्टीम में हम लो फ्लेम में पकाएंगे। तो यहाँ पे हमने एक ढक्कन लगा दिया है। तो ये गाइस अब हम दो मिनट बाद फिर से ढक्कन उठा के आलू को थोड़ा बीच में हिला देंगे ताकि आलू जो है वो नीचे से लग ना जाए। तो यहाँ पे अच्छे से हमने आलू को मिक्स कर लिया है। अब फिर से हम ढक्कन लगा देते हैं ताकि ये स्टीम में अच्छे से पक जाए, कच्चे ना रहे। फ्लेम हमारा लो ही है गाइस। तो ये गाइस यहाँ पे चलिए फिर से चेक कर लेते हैं कि हमारे आलू पके हैं कि नहीं।
इस बार हमारे हिसाब से ये पक चुके हैं, चेक करके आप लोग को दिखाते हैं। और ये बहुत गर्म होता है ध्यान से, तो यही आप लोग देख सकते हो आलू एकदम अच्छे से पक चुके हैं। अब हम यहाँ पे फ्लेम को हाई कर देंगे गाइस। और आलू को क्रिस्पी फ्राई करने के लिए अब ढक्कन नहीं लगाएँगे, ये पक चुके हैं स्टीम में। तो बस अभी फ्लेम को हम हाई कर देते हैं और आलू को क्रिस्पी फ्राई होने देते हैं बिना ढक्कन के। इसको हम क्रिस्पी फ्राई करेंगे। आप लोग को जितना क्रिस्पी पसंद है आप लोग उस हिसाब से रख सकते हो। हम इसको क्रिस्पी करेंगे लेकिन ज़्यादा भी नहीं। तो यहाँ पे आलू हमारे क्रिस्पी बन गए हैं गाइस। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। इससे ज़्यादा अगर <coughs> क्रिस्पी किया तो हम चावल के साथ अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पे हमने आलू को बाउल में निकाल लिया है और ये हमारा Crispy Baby Potato Fry बिना प्याज बिना लहसुन का बनके रेडी है। जो लोग प्याज लहसुन नहीं खाते वो लोग भी इसको ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा है। अगर आप लोगों को हमारी ये सिंपल सी Crispy Baby Potato Fry का रेसिपी अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो में लाइक share comment and हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Thank you for watching.